बुजुर्गों के माता पिता के चरनिस पर्ष करते हैं घर में बालकों को सिक्षा दीजिए वैसे तो यहां सारी बालक बड़े संसकारी मरत जा घर में चले जाओ सब सब को डनवत की क्रिया प्रणाम करने का धंगी कि जब कोई संत आये तो सास्टांग डनवत प्रणाम करें मातां को सास्टांग नहीं करना चाहिए मातां को गुटनों के बल पर करना चाहिए यह ऐसे भी प्रणाम कर सकते एकदम लेट कर नहीं किया जाता है वो सास्टे की विरुद्ध्द होता है कि अब कईक घरों में जाओ आप बहुत सारे घरों में जाओमात पिल एक दूसरे को प्रणाम करते हैं कि अब को संत माहत्मा जायर बड़ा आजायर तो उस अपने बच्छे से कहेंगे बिटा प्रणाम करो वह क browsers 2012 कुझ करोंगा बहुत बोलते हैं बिटा करो बेटा किरो आप बेटे ने खुद देखा होगा तब ए तो पर देखा होगा के दादी दादी नघे उनको करते हैं- तुवह य देखकर बालों कोमें संसकार पढेतै तो इस पीड़ी में नहीं आने वाली इसलिए याद रखें आप चाहें कितनी भी सिक्षा दें अच्छे स्कूल में पढ़ा लें अच्छे यूनिवर्सिटी में पढ़ा लें वेदेशों में पढ़ा लें यदि आपने उन्हें संसकार और भावनाओं से नहीं जोडा तो वह होते ही वोड़ जाते हैं उनको नहीं देखते हैं इसलिए याद रखें सिक्षा से ज्यादा संसकार भावनाएं बहुत महत्वपूर्ण हैं संतों के आश्रवास से सास्त्रों आदि का अध्यान करा करके कहीं भी कोई व्यभारी कारी हो रहा है बच्चों को लेके जाएं ज जनम दिन मनाते हैं मत करिये उतना विशालता कि लाखो रुपे खर्च करके काट बटवा रहे हैं बड़े बड़े केक मंगा रहे हैं ले जाए अनाथा श्रम में बच्चों को जोड़िए कि ऐसे ऐसे बालक के जनके माता पिता नहीं हैं आप इतना सुप भोग रहे हैं ले पैंसले कॉपी के लिए पैसा नहीं होता जोड़े उन्हें भावनाओं से वो आपकी सेवा सतकार करना नहीं छोड़ेंगे उन्हें किसी प्रकार की कभी उनसे कोई गलती नहीं होगी हमेशा माता पिता की आग्या में रहेंगे लेकिन जिनको आपने भावनाओं से नहीं ज कुछे ये था वो नहीं दिया आपने